sidhu moosewala की हत्या के मामले में गिरफ्तार संदिग्ध केकड़ा के बारे में नए खुलासे हुए हैं। पता चला है कि संदीप उर्फ केकड़ा मूसेवाला की मुखबरी करने में ही शामिल नहीं था, बल्कि ड्रग्स रैकेट से भी उसके तार जुड़े हैं। वो lawrence बिश्नोई के भांजे सचिन का करीबी था। शुरुआती जांच में सामने आया है कि आरोपी केकड़ा हेरोइन के नशे का आदी है। इतना ही नहीं, वो खुद हेरोइन बेचता भी है। केकड़ा पुराना अपराधी रहा है। आपको बता दें कि पंजाब पुलिस उसके भाई की तलाश के लिए कालावाली पहुंची थी। पंजाब पुलिस ने सोमवार को संदीप उर्फ केकड़ा को गिरफ्तार किया था। वो सिरसा के कालावाली गांव का रहने वाला है। उस पर आरोप है कि उसी ने मूसेवाला की रेकी की थी। आपको बता दें कि मूसेवाला के घर से निकलने से पहले की सी सी टी वी कैमरे की रिकॉर्डिंग वायरल हो रही है। इसमें कुछ युवक मूसेवाला की थार गाड़ी के इर्द गिर्द नजर आ रहे हैं और इसी में से एक केकड़ा है। केकड़ा sidhu moosewala की रेकी करने के लिए करीब पैंतालीस मिनट तक वहां रुका। उसने चाय पी, फिर मूसेवाला के साथ सेल्फी ली। उसने इस बात की पुष्टि की कि मूसेवाला के साथ गनमैन तो नहीं जा रहे हैं या फिर नहीं। फिर जैसे ही मूसेवाला बिना सिक्योरिटी थार जीप चलाते हुए रवाना हुए, उसने शार्प शूटर्स को मुखबरी कर दी।